है तो हेलो दोस्तों आज हम लोग एमल अगरवाई की क्लाश 6 की माथमाटिक बुक से हम लोग exercise 9.5 बना रहे हैं जोकि लीमिय रेक्वेशन है उसका हम लोग second number question solve कर रहे है तो लिखते हैं first question क्या है तो दोस्तों first question है x plus 6 is equal to 8 तो दोस्तों बहुत ही simple है हम लोग इसको अगर यहाँ पर plus 6 है तो हम लोग को lhs और rhs दोनों में minus 6 करना पड़ेगा मतलब अगर हम लोग plus कर रहे है तो वो negative में चला जाएगा हम लोग multiply कर रहे है तो divide हो चला जाएगा is equal to x is equal to 8 minus 6 तो इसको हम लोग का answer simply लिकल चुका है x is equal to 2 आये बढ़ते हैं दूसरे number question पर जो second number question is x minus 2 is equal to 5 x minus 2 is equal to 5 जो दोस्तों यहाँ पर अभी minus 2 है तो lhs और rhs में आप लोग plus 2 करेंगे तो x is equal to 7 आये बढ़ते हैं तीसे question में 4 x is equal to 6 तो दोस्तों 4 x में लोग क्या हो रहा है 4 into x तो x is equal to 6 by 4 करेंगे 6 divided by 4 so x is equal to 6 by 4 और simplify करने से आता है answer x is equal to 3 by 2 तो बढ़ते हैं तो बढ़ते हैं चॉच्छे question पर 4 question है x by 2 is equal to 5 दोस्तों बता रहा हूं यह बहुत important chapter है और यह आपको higher 10 तो पाच्छे question है पाच्छे question है तो दोस्तों पाच्छे लिखोन आपर भेच देंगे तो हम लोग both side 3 add करेंगे तो 2y is equal to 2 plus 3 is equal to 2y is equal to 5 हो गया 5 by 2 क्योंकि गायल गे answer इसी लिए आया क्योंकि आम लोगों both side divide करना था आप दीख सेक्टे है 2y था या आपकर इसी लिए आम लोगों both side divide करना था तो 6th number question मैं बढ़ेंगे आम लोग तो 6th question is 5y plus 2 is equal to 4 तो यहां पर plus 2 है तो both side हम लोग minus 2 करेंगे 5y is equal to 4 minus 2 is equal to 5y is equal to 2 तो यहां पर हम लोग इसाइन देंगे y is equal to both side हम लोग divide by 5 करेंगे so 2 by 5 हमारा answer आगया so guys आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो वी थांक्स फर वाचिंग